डियर स्टूडेंट, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। डियर स्टूडेंट, आज हम क्लास एट सब्जेक्ट मैथमेटिक्स के अंदर जो आपका हाफ ईयरली एग्ज़ाम होना है, अभी डेट शीट आपकी आ चुकी है, वो कितने नंबर का रहने वाला है और आज हम एक सैंपल पेपर भी लेकर के आए हैं, वो भी आपके सामने डिस्कस करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आपका जो कक्षा छः से आठ का हाफ ईयरली एग्ज़ाम है वो चालीस नंबर का होगा। तो आपसे देखो, पाँच नंबर के एमसीक्यू पूछे जाएँगे, पाँच नंबर के ऑब्जेक्टिव टाइप यानी पाँच और पाँच ये दस हो गए। इसके बाद में वेरी शॉर्ट आंसर ये मतलब तीन पूछे जाएँगे आपको दो दो नंबर के, तो छः नंबर यहाँ से हो गए। तीन शॉर्ट आंसर मतलब तीन नंबर के तो तीन तिया नौ और तीन पाँच पाँच नंबर के तो पंद्रह। इस तरीके से चालीस नंबर का आपका पेपर रहेगा। जो लैंग्वेज है वो आपका तीस नंबर का रहेगा। तो यहाँ पर हम लैंग्वेज डिस्कस नहीं कर रहे हैं, मैथ का पेपर डिस्कस कर रहे हैं जो आपका कितने नंबर का रहने वाला है, चालीस नंबर का। तो एक सैंपल पेपर भी हमारे पास है जो हमने तैयार किया है, तो आप देख सकते हैं। अर्धवार्षिक परीक्षा सैंपल पेपर कक्षा आठ दो हज़ार चौबीस पच्चीस गणित, समय नब्बे मिनट रहेगा, अंक चालीस। सभी प्रश्न अनिवार्य है। प्रश्न संख्या के नंबर सभी प्रश्नों के आगे दर्शाए गए हैं। खंड क जो है वो आपका एक नंबर का रहने वाला है। तो जीरो का व्युत्क्रम खालिस्तान है, तो चार ऑप्शन है, इसमें से आपको ऑप्शन जो सही है उस पर टिक करना है। माइनस तेरह बटा सत्रह गुणा में माइनस दो बटे सात बराबर माइनस दो बटे सात गुणा माइनस तेरह बटे सत्रह गुणन के अंतर्गत गुण धर्म का नाम आपको बताना है। तो इसमें भी चार ऑप्शन दिए गए हैं, जो सही ऑप्शन है वो आपको टिक करना है। वाई जमा तीन बराबर दस समीकरण में वाई खाली स्थान है, तो वाई के चार आंसर दिए गए हैं, आपको टिक करना है। एक त्रिभुज में विकिरण होते हैं, तो यहाँ पर भी चार आंसर आपको टिक करना है। इसके बाद में सात हज़ार नौ सौ अट्ठाईस एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, क्योंकि कथन ए सात हज़ार नौ सौ अट्ठाईस एक सम संख्या है जो कि पूर्ण वर्ग नहीं होती। कारण आर सात हज़ार नौ सौ अट्ठाईस में इकाई का अंक आठ है, इसलिए पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। यहाँ पर चार कथन ए व कथन आर सही कर, कारण आर कथन की सही व्याख्या करता है। बी है कथन ए गलत व कारण आर सही है। सी कथन ए व कारण आर दोनों गलत हैं। कथन ए सही कारण आर गलत, जो कथन की सही व्याख्या नहीं करता। तो यहाँ से आपको आंसर देना है। इसके बाद में आगे प्रश्न नंबर छः है, वर्ग अंतराल बीस से तीस में संख्या बीस निम्न वर्ग सीमा तथा तीस खालिस्तान वर्ग सीमा है। तो पूर्ण घन संख्या यदि सम संख्या हो तो उसका घन खालिस्तान संख्या होती है। सम या विषम में से आपको बताना है। एक अंक वाली संख्या का घन एक वाली, एक अंक वाली संख्या ये हो सकती है, तो ये सत्य सत्य में आपको टिक करना है। एक हज़ार एक पूर्ण वर्ग संख्या है, तो यहाँ पर भी आपको सत्य सत्य बताना है। एक अष्टभुज के आंतरिक कोणों का योग खालिस्तान होता है। इसके बाद में खंड दो जो है वो दो नंबर वाले प्रश्न हैं, तो इसमें ग्यारह बारह तेरह आपके दो नंबर के रहेंगे। सत्रह पी जमा छः बराबर तेईस को हल करना है। एक बहुभुज की अगर नौ भुजाएँ हैं तो प्रत्येक बाह्य कोण की माप ज्ञात करनी है। और तेरहवां है किसी समांतर चतुर्भुज के दो आसन कोणों का अनुपात तीन अनुपात दो है, तो सभी कोण आपको ज्ञात करने हैं। इसके बाद में खंड ग जो है वो तीन अंक वाले प्रश्न हैं। एक आकृति दी गई है, इसमें एक्स और वाई के मान आपको निकालने हैं जो कि एक समानांतर चतुर्भुज है। इसके बाद में प्रश्न नंबर पंद्रह जो है, एक समबहुभुज में भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए यदि बाह्य कोण की माप पैंतालीस डिग्री दी गई है। इसके बाद में प्रश्न नंबर सोलह, जब एक पासे को फेंका जाता है तब निम्नलिखित प्रत्येक घटना से प्राप्त होने वाले परिणाम को लिखिए। तो यहाँ पर पहले में भाग में ए और बी हैं, एक अभाज्य संख्या, एक अभाज्य संख्या नहीं, और दूसरे में पाँच से बड़ी एक संख्या और पाँच से बड़ी नहीं। इसके बाद में जो लास्ट वाला भाग आपका है वो पाँच अंक वाले प्रश्न हैं, इसके आपको अथवा भी मिलेंगे। तो प्रश्न नंबर सत्रह जो है उसमें ऊपर जो संख्या दी उसका वर्गमूल भाग विधि से ज्ञात करना है और इसका अथवा भी है जिसमें आपको एक पाई चार्ट बनाना है। तो वीडियो को पॉज करके इसको रोक करके आप देख लेना। प्रश्न नंबर अठारह जो है, निम्नलिखित का अभाज्य गुणनखंड विधि से घनमूल ज्ञात करो। तो दो संख्याएँ हैं, इनका अभाज्य गुणनखंड विधि से घनमूल ज्ञात करना है। इसका अथवा भी मिलेगा। पाइथागोरस त्रिक ज्ञात कीजिए, इसका एक सदस्य दिया हुआ है। आगे है प्रश्न नंबर उन्नीस। तो प्रश्न नंबर उन्नीस भी पाँच अंक का है, जिसमें ऊपर एक रैखिक समीकरण उसको हल करना है, नीचे बार बार घटाने की विधि से सौ और एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल ज्ञात करना है। तो ये एक सैंपल पेपर भी है जो चालीस नंबर का है, मैंने आपके लिए तैयार किया है। तो इस पेपर को हल करके आप खुद देखें, ये परीक्षा की दृष्टि से आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। धन्यवाद।